Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। Art & Culture के करंट अफेयर्स के रिवीजन का ये हमारा सातवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम March महीने के Art & Culture के करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे।
आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए है कि हमारे पास इस Prelims 2022 के लिए कुछ कोर्सेज हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहले इसमें एक Prelims क्रैश कोर्स की बात हो रही है जिसका नाम तेजस है। इसमें आपको 250 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर्स, इसमें आपके करंट अफेयर्स और स्टैटिक दोनों इंक्लूडेड हैं, काफ़ी सारे टेस्ट फुल लेंथ और सेक्शनल, और वीकेंड डाउट सेशंस वगैरह सब कुछ है इसमें। इसमें आपको फ्री सी सैट के क्लासेस और उनके टेस्ट सीरीज भी मिलती है। बट स्टिल अगर आप केवल टेस्ट सीरीज में ज्वाइन करना चाहते हो, आपको वीडियो लेक्चर्स नहीं चाहिए, आपका रिवीजन ऑलरेडी चल रहा है अच्छा, तो आप उसके लिए लास्ट माई लीप ज्वाइन कर सकते हो। इसमें आपके 19 सेक्शनल टेस्ट हैं, 5 करंट अफेयर्स के टेस्ट हैं, 15 फुल लेंथ टेस्ट हैं, 4 सी सैट के टेस्ट हैं। इसको ज्वाइन करने के लिए आप D P P dot onlyias dot in पर ज्वाइन कर सकते हो। एट द सेम टाइम एक सी सैट के लिए प्रोग्राम है जो कि ऐसे स्टूडेंट्स को केटर करता है जिनका सी सैट वीक है। तो सी सैट एक्सपर्ट प्रोग्राम आपके सभी सी सैट के टॉपिक्स को कवर करता है वीडियो लेक्चर्स के फॉर्म में, और छोटे-छोटे हैंडआउट्स भी हर लेक्चर के बाद आपको मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए, और लास्ट में कुछ फुल लेंथ टेस्ट हैं इसमें। इसके अलावा अगर आप 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप हमारे प्रारंभ बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको एक फुल फाउंडेशन बैच के तरीके से सारी रिक्वायरमेंट्स यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से फुलफिल की जाती है। इसमें वीडियो लेक्चर्स भी हैं, स्टडी मटेरियल्स भी हैं, टेस्ट सीरीज भी हैं, मेंटोरशिप भी है, इंटरव्यू गाइडेंस भी है, सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो आप video dot onlyias dot in पे विजिट करो। याद रखना कि तेजस प्रोग्राम के लिए भी आपको video dot onlyias dot in पर ही विजिट करना है। अगर आपको कोई भी डाउट आता है इन सभी बैचेस से रिलेटेड तो आप हमें सिंपली इस नंबर पर कॉल कर सकते हो या फिर Info@onlyias.com पे हमें मेल ड्रॉप भी कर सकते हो। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
सोलराइजेशन का काम कंप्लीट करने के लिए मसौदा तैयार कर लिया है। जो स्कीम है इसके तहत 10 megawatt grid connected solar project launch किया जाएगा, जहां पर सोलर ऑफ ग्रिड एप्लीकेशंस को जोड़ा जाएगा, जैसे कि सोलर ट्री, जिसमें एक जगह पे पेड़ जैसी एक आकृति बना दी जाती है और कई सारे सोलर पैनल्स उससे अटैच कर दिए जाते हैं। कम जगह में ज्यादा सोलर पैनल्स लगाए जा सकते हैं सोलर ट्री के माध्यम से। Solar drinking water kiosk, off grid solar power plant और बैटरी स्टोरेज, इन सब फैसिलिटीज को डेवलप किया जाएगा कोणार्क में, केवल टेंपल में नहीं बल्कि पूरे टाउन में। इस स्कीम के तहत जो भी सोलर एनर्जी है उसका इस्तेमाल किया जाएगा। इसे इंप्लीमेंट किया जा रहा है Orissa renewable energy development agency के द्वारा, और 100% जो भी पैसा खर्च होगा, लगभग 25 करोड़ के आसपास का खर्चा आएगा, वो सेंट्रल गवर्नमेंट वहन करेगी। कोणार्क सन टेम्पल की बात करते हैं, इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी जगह दी गई है।
ईस्टर्न स्टेट जो उड़ीसा का है भारत का, वहां पर एक बहुत ही बड़ा टेम्पल है जो कि भगवान सूर्य को डेडिकेटेड है। इसका जो अलाइनमेंट है वो ईस्ट और वेस्ट डायरेक्शन में है। रविन्द्रनाथ टैगोर जी जो कि बहुत ही महान पोएट रहे हैं, उन्होंने कोणार्क टेम्पल के बारे में लिखा है, here the language of stone surpasses the language of man. यहाँ पे जो पत्थरों की भाषा है वो किसी व्यक्ति की भाषा के ऊपर चली जाती है, मतलब ज्यादा उन्नत हो जाती है। जो मेन टेम्पल है उसे यूरोपियन सेलर्स ने ब्लैक पगोडा कहा, क्योंकि ये देखने में ब्लैक कलर का दिखा। ये एक इंपॉर्टेंट लैंडमार्क भी रहता था कोस्टल वॉयेज के लिए। जब भी लोग आते थे किनारे तो ये एक जगह होती थी, वो पहचान जाते थे कि अच्छा इस जगह हमें डॉक करना है। ये उड़ीसा का एक गोल्डन ट्रायंगल, ट्रायंगल भी कंप्लीट करता है, जिसमें कोणार्क टेम्पल के अलावा पुरी और भुवनेश्वर ये शामिल हैं। जैसे देखिए तीन टेम्पल्स हैं, ये जगन्नाथ टेम्पल पुरी में, कोणार्क सन टेम्पल और भुवनेश्वर, ये तीनों एक ट्रायंगल क्रिएट करते हैं। तो इसका भी हिस्सा है कोणार्क सन टेम्पल, ठीक है। 1238 से 1250 सेंचुरी एडी के बीच में किंग नरसिम्हा देव वन के द्वारा इसे बनाया गया था, जो कि ईस्टर्न गंग डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। सन टेम्पल का जो आर्किटेक्चर स्टाइल है वो कलिंगा स्कूल से बिलोंग करता है, जहां पर इसमें शिखर, जगमोहन, शिखर मतलब जो क्राउन होता है, जगमोहन ऑडियंस हॉल, नाट मंदिर या डांस हॉल और विमान यानी कि टावर, ये सब शामिल होते हैं। जो कलिंगा आर्किटेक्चर है उसमें मंदिरों को दो हिस्सों में बनाया जाता रहा था, एक तो टावर और दूसरा हॉल। टावर को हम देउल और हॉल को हम जगमोहन कहा करते थे। तो ये कोणार्क सन टेम्पल के बारे में बातें हो गई। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पेरिनी डांस के बारे में है। पेरिनी डांस परफॉर्मेंस अभी हैदराबाद में जो आर्टिस्ट थे उन्होंने किया, जिसको लेकर, जिसे देखकर लोग निश्चित तौर पर अचंभित रहे और उन्हें इसे एंजॉय किया होगा ऑब्वियसली। पेरिनी सिवाथंदवम ये एक एंशिएंट डांस फॉर्म है जो कि तेलंगाना में परफॉर्म किया जाता है। अभी हाल के समय में इसे रिवाइव किया गया है। काकातीय डायनेस्टी जो कि आंध्र प्रदेश तेलंगाना के रीजन में थी, उस दौरान ये काफी ज्यादा प्रॉस्परस हुआ। अगर मैं आपको काकातीय डायनेस्टी के बारे में बताऊं तो ये यहां पर जो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का रीजन है वहां पर हुआ करता था 12वीं से 14वीं शताब्दी के बीच में। यहां की फेमस रूलर रही हैं रुद्रम देवी। मार्को पोलो ने काकातीय डायनेस्टी और रुद्रम देवी के रेन यानी कि शासनकाल के बारे में अपने अकाउंट्स में अच्छी जानकारी दी है। यहां पर लॉर्ड शिवा के ऑनर में इसे परफॉर्म किया जाता है, जिन्हें गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन के रूप में स्वीकार करते हैं। जब सोल्जर्स लड़ाई लड़ने जाते थे तो इस डांस फॉर्म को परफॉर्म किया जाता था। जो वरंगल में रामप्पा टेम्पल है, वहां का जो सैंक्टम सैंक्टोरम है यानी कि गर्भगृह है, वहां के स्कल्पचर में भी पेरिनी डांस आपको देखने को मिल जाएगा। कुछ डिटेल्स देखते हैं। पेरिनी शिवा थांडवम ये डांस फॉर्म मेल्स के द्वारा परफॉर्म किया जाता है। इसे डांस ऑफ वॉरियर्स कहा जाता है। पेरिनी अपनी पीक पर, पिनेकल पे पहुंचा काकातीय रूलर्स के समय में, जो कि वरंगल में डायनेस्टी स्टैब्लिश हुई, लगभग दो सेंचुरीज तक वहां पे रही। इससे मिलती है प्रेरणा यानी कि इंस्पिरेशन, जो कि सुप्रीम डांसर लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड है।
एक प्रश्न देखिए काकातीय डायनेस्टी के ऊपर पूछा गया था 2017 के Prelims में, जहां पे पूछा गया था कि कौन सा सी पोर्ट है जो कि काकातीय किंगडम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट था। ऑप्शंस में है काकीनाडा, मोतुपल्ली, मछलीपट्टनम या मसूलीपट्टनम और नेल्लूरू। इस सवाल का जवाब मैं आपको नहीं दूंगा क्योंकि इस सवाल का जवाब आप मुझे देंगे कमेंट बॉक्स में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल अग्नि कंडकर्णन थेय्यम के बारे में है। रिचुअल डांस है अग्नि कंडकर्णन थेय्यम। ये कालियट्टम जो फेस्टिवल केरला के कन्नूर में शुरू हुआ उसी दौरान परफॉर्म किया गया। थेय्यम एक बहुत ही पॉपुलर डांस फॉर्म है वहां का, जो हजारों सालों से वहां चला आ रहा है। केरला और कर्नाटका में काफी प्रचलित है ये। यहाँ पे कई सारे डिस्ट्रिक्ट हैं जहां पर इसे परफॉर्म किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि थेय्यम के जरिए हम खुद को गॉड से जोड़ सकते हैं और ब्लेसिंग्स ले सकते हैं। 456 टाइप के जो थेय्यम है वो परफॉर्म किए जाते हैं। इन्हें यूजुअली मेल्स ही परफॉर्म करते हैं। केवल एक ही थेय्यम का जो टाइप है that is देवाकोथु, जिसे महिलाएं परफॉर्म करती हैं। थेकुम्बाट कुलोम टेम्पल वहां पर है जहां पर थेय्यम को परफॉर्म किया जाता है। थेय्यम के कुछ प्रोमिनेंट टाइप्स हैं, that is Vishnu Murthy. Vishnu Murthy जो कि एक बहुत ही पॉपुलर फॉर्म है वैष्णव थेय्यम का। यहां पर जब भगवान विष्णु ने हिरण्यकश्यप का वध किया था नरसिंह अवतार लेकर, उस कहानी को परफॉर्म किया जाता है। इसके अलावा है श्री मुथप्पन थेय्यम। यहाँ पे दो डिवाइन फिगर्स इन्वॉल्व होते हैं, एक भगवान विष्णु और दूसरी भगवान शिव। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल स्वदेश दर्शन अवार्ड के बारे में है। मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने कंस्टिट्यूट किया है स्वदेश दर्शन अवार्ड कई सारी कैटेगरीज में। मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने बेस्ट प्रैक्टिसेस को हाईलाइट किया जिनके लिए अवार्ड्स दिए जाएंगे। ये अवार्ड स्टेट गवर्नमेंट, यूटीज और कई सारी इंप्लीमेंटिंग एजेंसीज के लिए होंगे कि उन्होंने कैसी planning, design operation, efficiency, project monitoring में, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने में या ऑपरेशन से मेंटेनेंस में दिखाया है, उसी के बेसिस पे उन्हें यह अवार्ड दिया जाएगा। स्वदेश दर्शन स्कीम की बात करते हैं। 2014-15 में इसे लॉन्च किया गया एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम के तौर पे, मतलब सारा पैसा केंद्र सरकार खर्च करेगी। इसके माध्यम से बनाया गया थीम बेस्ड टूरिस्ट सर्किट, ताकि अगर कोई व्यक्ति एक टाइप ऑफ टूरिज्म को अचीव करना चाहता है या वहां जाना चाहता है तो वो एक बार में घूम ले। 15 थीमेटिक सर्किट्स बनाए गए, उनके नाम मैं आपके लिए यहाँ पे लेना चाहूंगा। 2000 बुद्धिस्ट सर्किट, अगर आप बुद्धिस्ट प्लेसेस को देखना चाहते हैं तो सर्किट के माध्यम से आप एक साथ घूम सकते हैं। Coastal circuit, desert circuit, eco circuit, heritage circuit, Himalayan circuit, Krishna circuit, north east circuit, Ramayan circuit, rural circuit, spiritual circuit, Sufi circuit, Tirthankar circuit, tribal circuit और वाइल्ड लाइफ सर्किट। मैंने ये नाम आपके लिए पढ़े। मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म इसके लिए सेंट्रल फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करवाती है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सावित्रीबाई और ज्योतिराव फुले जी के बारे में है। काफी कंट्रोवर्सी में रहते हैं महाराष्ट्र के जो गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी जी। अभी हमने इसके पहले एक आर्टिकल डिस्कस किया था जहां पे उन्होंने जो शिवाजी महाराज हैं उनके गुरु को लेकर कुछ कंट्रोवर्सी कर दी थी, और अभी उन्होंने ज्योतिराव फुले और सावित्रीबाई फुले की चाइल्ड मैरिज को लेकर कुछ कमेंट किया। इनफैक्ट कमेंट तो बड़ा जनरल था, लेकिन उनका बोलने का तरीका लोगों को पसंद नहीं आया और फिर एक बार कंट्रोवर्सी इरप्ट होकर आई। इसी रेफरेंस में सावित्रीबाई और ज्योतिराव फुले जी न्यूज में आए। बात करते हैं ज्योतिराव फुले जी के बारे में। 1827 में महाराष्ट्र के सतारा डिस्ट्रिक्ट में जन्म हुआ था। महात्मा का टाइटल इनको मिला इलेवेंथ ऑफ मई 1888 को। विट्ठल राव कृष्ण जी वांडेकर जी ने ये टाइटल दिया था। कई बार ऐसे प्रश्न आ जाते हैं कि ये टाइटल किसने दिया, डायरेक्टली तो नहीं पूछेंगे, एक स्टेटमेंट दे सकते हैं आपको। महाराष्ट्र के सोशल एक्टिविस्ट थे विट्ठल राव कृष्ण जी वांडेकर, उन्होंने ये टाइटल दिया था। इन्होंने अनटचेबिलिटी कास्ट सिस्टम को इरेडिकेट करने को लेकर, वुमेन के इमेंसिपेशन, एम्पावरमेंट और हिंदू फैमिली में रिफॉर्म को लेकर कई सारे काम किए। 1873 में उन्होंने सत्य शोधक समाज बनाया। इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, सत्य शोधक समाज ज्योतिराव फुले जी के द्वारा 1873 में बनाया गया था। इसका मतलब है society of the seekers of the truth. इन्होंने डिप्रेस क्लासेस के राइट्स को लेकर, कास्ट सिस्टम को छोड़ने को लेकर, रैशनल थिंकिंग को लेकर अपने विचार रखे। इनके कुछ बहुत ही फेमस वर्क हैं, तृतीय रत्न 1855, गुलामगिरी सबसे इंपॉर्टेंट 1873, इसके अलावा शेतकराचार, आशुद्ध या फिर कल्टीवेटर्स विपकॉर्ड 1881। सावित्रीबाई फुले की बात करते हैं। 1831 में इनका जन्म हुआ था महाराष्ट्र के नायगांव में। इन India के first generation of modern feminist में काउंट किया जाता है, क्योंकि उन्होंने वुमेन्स की एजुकेशन को लेकर ब्रिटिश राज के भीतर बहुत सारे काम किए थे। ये कंट्रीब्यूशन नोटवर्दी है। ये पहली फीमेल टीचर बनी India में 1848 में। इन्होंने गर्ल्स के लिए स्कूल भी खोला अपने हस्बैंड के साथ मिलकर, ज्योतिराव फुले जी के साथ मिलकर। डिस्क्रिमिनेशन को एंड करने को लेकर कास्ट बेस्ड आइडेंटिटी का इन्होंने खुला विरोध किया और ऑर्थोडॉक्स जो सेक्शन है Society का उसका खुलकर विरोध किया। बाल्यता प्रतिबंधक गृह ये इनके द्वारा खोला गया था ताकि प्रेग्नेंट विडोज और रेप विक्टिम्स को या फिर जो बच्चे हैं उनको प्रोटेक्ट करने को लेकर इसका इस्तेमाल किया जा सके एक सेंटर के तौर पे। फुले जी ने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया सत्य शोधक समाज को आगे बढ़ाने को लेकर अपने जो पति थे उनके साथ मिलकर, ताकि लोअर क्लास जो कास्ट के लोग हैं उनके इक्वल राइट को अचीव किया जा सके। इन्होंने सत्य शोधक मैरिज, जो कि सत्य शोधक समाज का ही एक एक्सटेंशन था, उसे भी स्टार्ट किया। यहाँ पे जो मैरिड कपल्स होते थे वो प्लेज करते थे कि वो एजुकेशन और इक्वलिटी को प्रमोट करेंगे। सावित्रीबाई जी ने 1897 में जो बबोनिक प्लेग के विक्टिम्स थे उनके लिए क्लिनिक भी खोला था। ये वही समय था जब ये प्लेग बहुत बड़े स्तर पे फैल गया था, महाराष्ट्र में काफी ज्यादा प्रभाव था इसका। बाल हत्या प्रतिबंधक गृह को भी ओपन किया गया था इनके द्वारा, और इनके ऑनर में ही यूनिवर्सिटी ऑफ पुणे का 2015 में नाम बदल के सावित्रीबाई फुले यूनिवर्सिटी रख दिया गया। इस टॉपिक पे प्रश्न पूछा गया है 2016 में। साधारण सा प्रश्न था कि सत्य शोधक समाज ऑर्गेनाइज किया गया था किस फॉर्म में, तो ये एक एंटी कास्ट मूवमेंट था महाराष्ट्र का। So C was the correct answer. हमारा next article the fort of Halebidu के बारे में है।
हिस्टोरिक फोर्टिफिकेशन जो हुआ करता था इस सिटी का, उसका एक हिस्सा अभी हाल ही में डेमोलिश किया गया एक रोड बनाने के लिए। ये जो हेलबिड या हेलबिड है, ये होयसल्स की कैपिटल हुआ करती थी वर्तमान के कर्नाटका में। वर्ल्ड हेरिटेज साइट टैग के लिए भी इसे रिकमेंड किया गया है। होयसल रूलर्स ने इसे इलेवेंथ सेंचुरी में बनाया था ग्रेनाइट के पत्थरों से वहां के स्ट्रक्चर्स को प्रिजर्व करने के लिए, बचाने के लिए। ये एक प्रोटेक्टिव वॉल की तरह काम करता है कैपिटल टाउनशिप में, जिसमें शामिल है होयसलेश्वर और शांतिनाथ बसादी। ये जो हिस्टोरिकल स्ट्रक्चर मॉन्यूमेंट्स हैं उन्हें एक काइंड ऑफ सिक्योरिटी देता था ये। होयसलेश्वर टेम्पल स्वच्छ आइकॉनिक प्लेस एसआईपी का हिस्सा नहीं है, ये काइंड ऑफ फैक्ट है जो आपको बता दिया गया है यहाँ पे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पाल दाधव मैसेकर के बारे में है। एक ऐसा मैसेकर जिसके बारे में मुश्किल से किसी को जानकारी होगी। मंडे यानी कि 7 मार्च को गुजरात की सरकार ने इसका हंड्रेड ईयर ऑब्जर्व किया। पाल धाधव किलिंग्स, ये एक मैसेकर था जो कि जलियांवाला बाग से बड़ा मैसेकर था, 3 गुना बड़ा मैसेकर था, लेकिन इतिहास में इसे वो जगह कभी नहीं मिली जो मिलनी चाहिए थी। पाल दाधव मैसेकर जो है वो 7 मार्च 1922 को हुआ था। पाल, चितरिया और धाधवा जो विलेजेस हैं ये उस समय के इधर स्टेट में हुआ करते थे, जो सबरकंथा डिस्ट्रिक्ट है वहां पर, वहां पर यह मैसेकर हुआ था। जो विलेजेस थे पाल, दाधव और चितरिया के, वो हेयर नदी के किनारे इकट्ठा होते हैं एक ही मूवमेंट के पार्ट के रूप में। वहां पर मोतीलाल तेजावत जी इस पूरे मूवमेंट के तहत एक गैदरिंग को लीड कर रहे थे, संबोधित कर रहे थे। ये जो मूवमेंट था वो लैंड रेवेन्यू टैक्स यानी कि लगान के खिलाफ था, जो ब्रिटिश और फ्यूडल लॉर्ड्स इंपोज किया करते थे पीजेंट्स के ऊपर। ब्रिटिश पार्लियामेंट्री फोर्सेस तेजावत जी को बहुत लंबे समय से ढूंढ रही थी। उन्हें जैसी गैदरिंग का पता चला वो स्पॉट पे पहुंच गए। तेजावत जी के साथियों को लगा कि पुलिस उन्हें पकड़ लेगी तो उनके 200 भील साथी बोज एंड एरोज को लेकर तैयार हो गए। ब्रिटिशर्स ने इसके बाद ओपन फायर कर दिया और इस ओपन फायर में 1000 जो ट्राइबल्स थे वो इन गोलियों का शिकार हुए। तेजावत जी जैसे तैसे इस फायरिंग से बचकर निकल पाए। हालांकि बाद में उस, में वो उस स्पॉट पे वापस आए और उन्होंने उसे वीर भूमि की संज्ञा दी। गुजरात की जो सरकार है उन्होंने इस मैसेकर के 100 साल पूरे होने पर इस मैसेकर को, इस इंसिडेंट को याद किया और इस बात को एक्नॉलेज किया कि इतिहास में इस इंसिडेंट को जो जगह मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली। ये एक्नॉलेज किया गया कि ये जलियांवाला बाग मैसेकर से भी ज्यादा ब्रूटल था। ये जो मैसेकर था ये कभी एक्नॉलेज नहीं हो सका। इसके दो महत्वपूर्ण कारण थे। पहला तो ये था कि इसमें जो भी लोग शहीद हुए वो पॉलिटिकली बहुत एक्टिव नहीं थे, वो ट्राइबल कम्युनिटी के लोग थे, इसीलिए इस घटना को आसानी से दबाया जा सका। और दूसरा कारण ये था कि इसके बाद ज-, इसके पहले जो जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था उसमें अंग्रेजों की बहुत किरकिरी हुई थी और वो किसी भी कीमत पे इस पूरे मैसेकर को दबा के रखना चाहते थे, जिसमें निश्चित तौर पे वो सफल भी रहे थे। ये सारी बातें पाल दाधवो मैसेकर के बारे में। नेक्स्ट आर्टिकल नारी शक्ति पुरस्कार के बारे में है। इंटरनेशनल वुमेन्स डे के मौके पे प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने 29 आउटस्टैंडिंग इंडिविजुअल्स को 2022 एंड 21 के लिए नारी शक्ति पुरस्कार दिए। 1999 में ही इस पुरस्कार को आयोजित कर दिया गया था और वुमेन के लिए हाईएस्ट सिविलियन ऑनर होता है। प्रेसिडेंट इसे हर साल 8 मार्च को देते हैं। ये किसी भी, देखिए, ministry of women and child development इसे अनाउंस करते हैं। ये अवार्ड किसी एमिनेंट वुमेन ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूशन को दिया जा सकता है। एलिजिबिलिटी क्या है? कोई भी व्यक्ति, ग्रुप या इंस्टीट्यूशन एलिजिबल है। अगर इंडिविजुअल की बात करें तो उनकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। इंस्टीट्यूशन की बात करें तो कम से कम 5 साल का रिलेवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए। नारी शक्ति पुरस्कार में 2 लाख रुपए कैश प्राइज मिलता है, एक सर्टिफिकेट मिलता है। ठीक है, वो इंडिविजुअल के लिए भी है, इंस्टीट्यूशन के लिए भी है। जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो साहित्योत्सव के बारे में है। साहित्योत्सव ये एक फेस्टिवल ऑफ लेटर्स है साहित्य अकादमी का। India का काफी इंक्लूसिव लिटरेचर फेस्टिवल है जो 10 से 15 मार्च के बीच में होने वाला है। जो फेस्टिवल है ये काफी इंक्लूसिव लिटरेचर फेस्टिवल है। सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी जो है India के इंडिपेंडेंस की, उसके पार्ट के रूप में इसे तैयार किया गया है। ये प्रेस्टिजियस साहित्य अकादमी अवार्ड जो है वो भी इसी फेस्टिवल के दौरान दिए जाते हैं। अब साहित्य अकादमी अवार्ड की बात करते हैं। ये अवार्ड्स 1954 में स्टैब्लिश किए गए थे। हर साल इसे साहित्य अकादमी दिया करती है। 24 अवार्ड्स एनुअली दिए जाते हैं। 22 लैंग्वेजेस, देखिए जो भी लैंग्वेजेस रिकॉग्नाइज्ड हैं साहित्य अकादमी के द्वारा, उन लैंग्वेजेस में ये पुरस्कार दिए जाते हैं। यहाँ पे मामला केवल 8th schedule का नहीं है। साहित्य अकादमी जो है वो 22 नहीं बल्कि 24 लैंग्वेजेस को रिकॉग्नाइज करती है, जिसमें 22 लैंग्वेजेस तो वही हैं जो 8th schedule में आती हैं, प्लस 2 लैंग्वेजेस ये और रिकॉग्नाइज करते हैं, जिसमें एक है इंग्लिश और दूसरी है राजस्थानी। तो टोटल हो जाते हैं 24 लैंग्वेजेस। तो ये 24 लैंग्वेजेस में जो पुरस्कार हैं वो देते हैं। ये सेकंड हाईएस्ट लिटरेरी ऑनर होता है गवर्नमेंट ऑफ India के द्वारा दिया जाने वाला, जो सबसे सुपीरियर माना जाता है, that is Jnanpith award. हमारा नेक्स्ट आर्टिकल संथाली सोहराई मुराल्स के बारे में है। मुराल काइंड ऑफ पेंटिंग होती है, आपने may be art and culture में पढ़ा हो। संथाली कम्युनिटी जो उड़ीसा और झारखंड में रहती है वो अपने तरीके बदल रहे हैं इस ट्रेडिशनल सोहारी मुराल पेंटिंग को, और कहीं ना कहीं इसमें मॉडर्निटी का पिंच डाला जा रहा है। And that's why Santhali Sohrai murals news में आए। ये एक इंडिजिनियस आर्ट फॉर्म है जो आपको झारखंड के हजारीबाग डिस्ट्रिक्ट में ट्राइबल वुमेन के द्वारा बनाया जाता हुआ दिख जाएगा। जो पेंटिंग होती है उसे मड वॉल पे बनाया जाता है, मतलब मिट्टी की दीवारों पे बनाया जाता है। महिलाएँ अपने घरों को साफ करती हैं और फिर दीवारों को डेकोरेट करती हैं सोहराई आर्ट की मुराल पेंटिंग से। ये आर्ट फॉर्म दस हजार साल से चार हजार, दस हजार बीसी से चार हजार बीसी के बीच में काफी प्रचलन में रहा। तब इसे जो उस समय के आदिवासी समाज के लोग हुआ करते थे वो कहीं ना कहीं केव्स में बनाया करते थे। फिर धीमे धीमे ये घरों में मड वॉल्स में शिफ्ट हो गया जब मिट्टी के मकान बनने शुरू हुए। सोहराई आर्ट फॉर्म जो है वो मोनोक्रोमैटिक होता है, यानी कि काफी कलरफुल ये आर्ट होती है। जो मिट्टी की दीवार होती है उस पर व्हाइट मड लगाया जाता है, सफेद मिट्टी लगाई जाती है, जो गीली ही होती है तभी फिंगर टिप से उस पर डिजाइन बनाई जाती हैं। बनाने वाले लोग बहुत ही एक्सपर्ट होते हैं, वो फ्लावर्स, फ्रूट्स और भी कई सारे नेचर इंस्पायर्ड डिजाइन बना देते हैं और बाद में उन्हें कलर फिल किया जाता है। पहले काउ डंग का इस्तेमाल करते थे दीवार को कवर करने के लिए, अब उसी का इस्तेमाल कलर के तौर पे भी कर लेते हैं।
आर्टिस्ट अपनी मेमोरी से जो पिक्चर्स हैं वो ड्रॉ करता है, ऐसा कोई उनके पास मैप नहीं होता जिसको देख के वो पिक्चर्स बनाते हो, फिर जो नेचर को लेकर उनका एक्सपीरियंस होता है उसे ही वो ड्रॉ कर देते हैं। सोराई खोवार पेंटिंग को जीआई टैग मिल गया था 2020 में। सोराई एक पांच दिनों का फेस्टिवल भी है जिसे संथाल, मुंडा, प्रजापति, खुर्मी और उरंग ट्राइब्स के लोग जो झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल में रहते हैं वो सेलिब्रेट करते हैं। यह हार्वेस्ट फेस्टिवल है, विंटर हार्वेस्ट सीजन में, विंटर हार्वेस्ट सीजन में सर्दियों में फसलों के लिए ये फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया जाता है। कैटल फेस्टिवल भी बोलते हैं। और अमावस्या जो कार्तिक महीने की होती है अक्टूबर नवंबर में, उसी दौरान इसे सेलिब्रेट करते हैं। आर्टिकल दांडी मार्च के बारे में है। अच्छा, इस आर्टिकल पे चलने से पहले कुछ बात करना चाह रहा था आप लोगों से। एग्जाम नजदीक आ रहा है, क्यों ना कुछ एडिशनल स्टार्ट किया जाए जिसे हम इस प्रीलिम बूस्टर के साथ ऐड कर दें, काइंड ऑफ वैल्यू एडिशन, थोड़ी बहुत तैयारी हो जाए। जैसे विकल्प में हो सकते हैं गवर्नमेंट स्कीम्स या फिर मैपिंग या फिर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, जिससे प्रश्न आने की संभावना हो। तो आप लोग सजेस्ट करिएगा कमेंट बॉक्स में कि क्या स्टार्ट किया जाए। आप लोग अच्छे से सजेशन दीजिए, उसके बाद जो मुझे मन में आएगा वो मैं कर लूंगा। मजाक कर रहा हूं, आप लोग सजेशन दीजिए, फिर डिसाइड करते हैं कि क्या करना है। तो चलिए आर्टिकल स्टार्ट करते हैं। प्राइम मिनिस्टर ने अभी महात्मा गांधी जी को ट्रिब्यूट पे किया, जो काफी एमिनेंट पर्सन रहे, जिन्होंने दांडी मार्च को 1930 में स्टार्ट किया था ताकि वो इनजस्टिस के खिलाफ प्रोटेस्ट कर सकें और नेशन की सेल्फ एस्टीम को मेंटेन कर सकें। दांडी मार्च के बारे में अगर बात करें तो महात्मा गांधी जी ने अपने 78 साथियों के साथ साबरमती आश्रम से इस यात्रा को शुरू किया। ये यात्रा शुरू हुई 12 मार्च 1930 को। ऑब्जेक्टिव ये था कि नमक कानून को तोड़ा जाए, जिसके माध्यम से अंग्रेज नमक के ऊपर टैक्स इंपोज किया करते थे। 21 दिनों तक गांधी जी ने अपने साथियों के साथ यात्रा की और वो फाइनली 5 अप्रैल को दांडी पहुंच गए, जहां पर उन्होंने मुट्ठी भर नमक उठा के नमक कानून तोड़ दिया। उसके बाद उन्होंने कहा कि अब वो धरसाना साल्ट वर्क्स के पास जाएंगे, जो कि एक नमक बनाने का कारखाना था, और वहां पे जाके प्रोटेस्ट किया जाएगा, जो कि दांडी से 40 किलोमीटर साउथ में यानी कि दक्षिण में था। लेकिन 5 मई को उन्हें अरेस्ट कर लिया गया ताकि वो धरसाना साल्ट वर्क्स पे ना पहुंच पाए। उनकी गिरफ्तार होने के बावजूद इस सत्याग्रह को रोका नहीं गया, बल्कि अब्बास तैयब जी, कस्तूरबा गांधी, सरोजिनी नायडू जी और मौलाना अबुल कलाम आजाद जी जैसे कई सारे नेशनलिस्ट लीडर्स ने धरसाना साल्ट वर्क्स पे सत्याग्रह को शुरू कर दिया। अंग्रेज इस बात को लेकर पूरी तरीके से तैयार थे और उन्होंने मैसिव लाठीचार्ज शुरू किया, लेकिन सत्याग्रही इस बात को लेकर बिल्कुल अवेयर थे कि उन्हें वायलेंस का रास्ता नहीं अपनाना है। सिचुएशन ये बनी कि एक तरफ ब्रिटिश पुलिस फोर्सेस थी और दूसरी ओर थे सत्याग्रही। सत्याग्रही जब धरसाना साल्ट वर्क की ओर जाते थे तो ब्रिटिश पुलिस फोर्सेस उनके ऊपर करते थे लाठीचार्ज। एक व्यक्ति जाता था, वो तब तक लाठियां खाता था जब तक कि वो गिर ना जाए। उसके बाद दो लोग उसे वापस लेकर आते थे और फिर एक दूसरा सत्याग्रही आगे जाता था, वो भी तब तक लाठियां खाता था जब तक कि वो गिर ना जाए। और यही क्रम बहुत देर तक चला। एक जर्नलिस्ट था जो इस पूरे इवेंट को कवर कर रहा था, इसे देखकर उसका दिल पसीज गया कि आखिर कैसे इतना ज्यादा क्रैकडाउन या ब्रुटैलिटी की जा सकती है ब्रिटिश फोर्सेस के द्वारा।
मैं जानना चाहता हूं कि उस जर्नलिस्ट का क्या नाम था। आप में से अगर किसी को भी पता हो तो वो कमेंट बॉक्स में जरूर से बताएं कि कौन था जिसने इस पूरे धरसाना सत्याग्रह को कवर किया था। कांग्रेस पार्टी ने दिसंबर 1929 को पूर्ण स्वराज का रेजोल्यूशन पास कर दिया। 26 ऑफ जनवरी 1930 को इसे प्रोक्लेम किया गया और डिसाइड किया गया कि अब सिविल डिसोबीडियंस को स्टार्ट किया जाएगा पूर्ण स्वराज को प्राप्त करने के लिए। लेकिन महात्मा गांधी जी ने बिल्कुल साफ किया कि हम नॉन वायलेंस का रास्ता ही तैयार करेंगे। नमक को ही क्यों चुना गया इस पूरे मार्च के लिए? नमक इसलिए बिकॉज इसका इस्तेमाल सभी लोग करते हैं और अगर अंग्रेजों ने इसके ऊपर टैक्स लगाया है तो इसका प्रभाव सबके ऊपर पड़ेगा। 1982 में जब तक साल्ट टैक्स को पास नहीं किया गया था, एक्ट को पास नहीं किया गया था, तब तक कोई भी समंदर के किनारे जाके नमक बना सकता था अपने इस्तेमाल के लिए। लेकिन अंग्रेजों ने टैक्स लगा के इसे महंगा कर दिया था, जिसका प्रभाव सबके ऊपर था। साल्ट पर अब ब्रिटिशर्स की मोनोपोली थी और साल्ट टैक्स इंप्लीमेंट किया जा चुका था। अगर कोई साल्ट बना ले, वायलेशन कर दे एक्ट का, तो उसे क्रिमिनल ऑफेंस माना जाता था। इस नमक के टॉपिक को चूज करके गांधी जी ने हिंदूज और मुस्लिम सभी को यूनाइट किया, क्योंकि ये कॉमन कॉज था सभी के लिए। साल्ट सत्याग्रह का आउटकम क्या निकला? सभी लोग इकट्ठा हुए, नॉन वायलेंस की पावर को दिखाया गया और फ्रीडम स्ट्रगल में कॉलोनियलिज्म, उपनिवेशवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ी गई। 1931 में महात्मा गांधी जी को रिलीज किया गया। वो लॉर्ड इरविन से मिलते हैं और इसी के साथ सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का पहला फेज समाप्त होता है। इरविन से मिलने के बाद गांधी इरविन पैक्ट साइन होता है, जिसमें वो एग्री करते हैं कि वो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में जाएंगे। पैरेलली अंग्रेज इस बात पर सहमत होते हैं कि डोमेस्टिक यूज के लिए नमक बनाया जा सकता है। तो ये रही कहानी दांडी मार्च की। प्रश्न आया था 2009 में, which one of the following began with the Dandi March? Dandi March के साथ क्या शुरू हुआ? Home rule movement, non cooperation movement, civil disobedience movement या quit India movement? The correct answer is C, civil disobedience movement. आप हिस्ट्री में वैसे इसके बारे में पढ़ते ही हैं। नेक्स्ट आर्टिकल ओल चिकी स्क्रिप्ट के बारे में है। For the first time Indian constitution को संथाली भाषा के ओल चिकी स्क्रिप्ट में ट्रांसलेट किया गया। देखिए, संथाली भाषा है, संथाली भाषा बोली जाती है, उसे लिखने के लिए जो स्क्रिप्ट इस्तेमाल होती है उसे कहा जाता है ओल चिकी स्क्रिप्ट। जैसे हिंदी भाषा है, उसको लिखने के लिए जो स्क्रिप्ट इस्तेमाल की जाती है वो है देवनागरी। तो जो इसे कई सारे अन्य नामों से पुकारते हैं, जैसे कि ओल सीमेट, ओल स्क्रिप्ट, ओल चिकी स्क्रिप्ट। इसका इस्तेमाल संथाली को लिखने के लिए किया जाता है। पंडित रघुनाथ मुर्मू, जिन्हें गुरु गोमके जी के नाम से भी पुकारा जाता है, वो इस ओई चिकी स्क्रिप्ट के इन्वेंटर माने जाते हैं। उन्होंने एक नॉवेल लिखा है बीडू चंदन, जिसमें उन्होंने ये बताया कि भगवान बीडू और माता चंदन जब धरती पर आते हैं इंसान के रूप में, तो वापस में कम्युनिकेट करने के लिए ओई चिकी स्क्रिप्ट का इस्तेमाल, ओल चिकी स्क्रिप्ट का इस्तेमाल करते हैं। एक काफी इंटरेस्टिंग फीचर है ओल चिकी स्क्रिप्ट का कि ये बिल्कुल वही साइंस सिंबल्स का इस्तेमाल करता है जो संथाल कम्युनिटी के लोग काफी लंबे समय से यूज करते रहे हैं। संथाली जो लैंग्वेज है इसका अपना कैरेक्टरिस्टिक है, फिफ्टीन सेंचुरी का इसके पास अपना लिटरेचर भी है। मुंडा ग्रुप ऑफ लैंग्वेज जो है ऑस्ट्रो एशियाटिक फैमिली का, उससे बिलोंग करता है। 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग लगभग 70 लाख ऐसे लोग हैं देश में जो संथाली लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं। 2003 में ninety second constitutional amendment act pass किया गया, जिसके तहत संथाली को जो हमारा शेड्यूल 8 है, आठवीं अनुसूची है, उसमें जो एक ऑफिशियल लैंग्वेज है उसका हिस्सा बना दिया गया। संथाली के साथ तीन और भाषाएं जोड़ी गई थी, those were Bodo, Dogri और मैथिली। तो ये चार लैंग्वेजेस नाइंटी सेकेंड अमेंडमेंट के माध्यम से 2003 में हमारे एट्थ शेड्यूल में जोड़े गए, जिसके बाद लैंग्वेजेस के नंबर बढ़ के हो गए थे 22। देखिए, अगर ये ऑफिशियल लैंग्वेज बन गई तो इसका सीधा मतलब ये है कि संथाली लैंग्वेज को प्रमोट करने के लिए अब सरकार काम करेगी उसके डेवलपमेंट के लिए। स्टूडेंट्स अलाउड होंगे स्कूल लेवल एग्जामिनेशन या फिर जो पब्लिक सर्विस एग्जामिनेशन के होते हैं रिटर्न एंड ऑल, उसमें भी संत, ये जो संथाली लैंग्वेज है इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। 2005 में India की जो साहित्य अकादमी है उन्होंने इस लैंग्वेज में अवार्ड्स भी देने शुरू कर दिए। प्रश्न देखिए 2008 में आया था, सिंपल सा पूछा गया था कि किस अमेंडमेंट के माध्यम से चार भाषाओं को जोड़ा गया हमारे एट्थ शेड्यूल में, जिसके बाद वहां नंबर हो गए 22, और जो सही जवाब था that was ninety second यानी कि सी। अभी हमने पढ़ा ना, तो मतलब प्रश्न आते हैं, आपको ध्यान देना चाहिए। आर्टिकल है वो नवरोज के बारे में है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ India ने अभी हाल ही में ग्रीट किया नवरोज के ओकेशन पे ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च को। नवरोज न्यू ईयर सेलिब्रेशन होता है पारसी कम्युनिटी के लोगों का, जिन्हें आप जोरोस्ट्रियन भी बोलते हैं। फर्दर मुस्लिम्स में दोनों ही जो खेमे हैं, शिया या फिर सुन्नी, वो लोग नवरोज के फेस्टिवल को बहुत ही अच्छी तरीके से ऑब्जर्व करते हैं, सेलिब्रेट करते हैं। ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च को हर साल इसे ऑब्जर्व किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है। 1079 एडी की बात है, जो पर्शियन, पर्शिया जो पहले का ईरान था उसको बोलते थे, तो आप पर्शियन कह लीजिए, ईरानियन कह लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। वहां के जो राजा थे, नाम था जलालुद्दीन मलिक शाह, उन्होंने इस फेस्टिवल को इंट्रोड्यूस किया था ताकि वो ज़्यादा टैक्सेस कलेक्ट कर सकें लोगों से और रेवेन्यू जनरेट कर सकें। ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च को इसे हर साल देखा जाता है। यूनेस्को की intangible cultural heritage of humanity में भी शामिल है। भारत में इस त्यौहार को जमशेद नवरोज के नाम से पुकारा जाता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल बिप्लोबी भारत गैलरी के बारे में है। हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इनॉग्रेट किया है बिप्लोबी भारत गैलरी को विक्टोरिया मेमोरियल हॉल कोलकाता में, शहीद दिवस के मौके पे, यानी कि ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को। विक्टोरिया मेमोरियल हॉल कोलकाता में लोकेटेड है। बहुत ही सुंदर आर्किटेक्चर है। मुझे एक बार यहाँ जाने का मौका मिला था, बहुत ही खूबसूरत बिल्डिंग है ये। तो आपको भी अगर कभी कोलकाता जाने का मौका मिले और आपके पास समय हो तो इस लोकेशन को आप विजिट कर सकते हैं। It's a nice place to have a visit. वहीं पर इस गैलरी को अभी इनॉग्रेट किया गया है। यहाँ पर इस गैलरी के माध्यम से जो कंट्रीब्यूशन है रिवोल्यूशनरीज का, उन्हें डिस्प्ले किया जाएगा, जो फ्रीडम स्ट्रगल में इन्वॉल्व रहे, जिन्होंने आर्म रेजिस्टेंस किया ब्रिटिश कॉलोनियल रूल के खिलाफ। पर्पस इस गैलरी का ये है कि जो हिस्टोरिक होलिस्टिक व्यू है इवेंट्स का 1947 तक जो चले हमारे फ्रीडम स्ट्रगल में, रिवोल्यूशनरीज के द्वारा जो चलाए गए, हम उन्हें शोकेस करें, लोगों को दिखाएं। हमारा next article Bappanadu Shri Durga Parameshwari temple के बारे में है। अभी एक बड़ा सा कंट्रोवर्शियल सा मामला निकल के आया था कि जो मुस्लिम ट्रेडर्स हैं उन्हें इस टेंपल प्रेमाइस में जो मेला लगता है वहां पर दुकान लगाने से रोका गया। तो ये मामला थोड़ा सा हाईलाइट हुआ। हालांकि बप्पा नाडु श्री दुर्गा परमेश्वरी टेम्पल की अथॉरिटीज का यह कहना है कि ट्रेडर्स खुद ही वहां से चले गए, उन्हें किसी ने जाने को नहीं कहा था। ये कंट्रोवर्सी एक तरफ है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस टेम्पल को लेकर मुस्लिम कम्युनिटी के लोगों की भी वही आस्था है जो हिंदू कम्युनिटी के लोगों की है। इन that case इस प्रकार की कंट्रोवर्सी इमर्ज ना हो तो ज्यादा बेहतर है। अभी आप इस टेम्पल के बारे में पढ़ेंगे तो आपको और क्लैरिटी मिलेगी। श्री दुर्गा परमेश्वरी टेम्पल, इसे बप्पा नाडु विलेज जो है मुल्की टाउन में, जो कि कर्नाटका के मैंगलोर से 22.5 किलोमीटर की दूरी पर है, वहीं पर आपको ये टेम्पल मिल जाएगा। ये जो टेम्पल है ये सांभवी नदी के किनारे सिचुएटेड है। यहाँ पे जो गॉडेस हैं वो लिंग के रूप में उपस्थित हैं। ऐसी मान्यता है कि ये जो गॉडेस हैं ये इमर्ज हुई नंदिनी और सांभवी नदी जहां पर मिलती हैं मुल्की के बॉर्डर के पास, वहां पर। इस टेम्पल की हिस्ट्री की बात करते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस टेम्पल को केरला के एक मुस्लिम व्यापारी के द्वारा बनवाया गया था जिनका नाम बप्पा बेरी था, और उन्हें मदद मिली थी मुल्की सावंत जी के द्वारा जो कि जैन शासक थे। इसीलिए ये जो गांव है उसका नाम बप्पा नाडु पड़ा और टेम्पल का नाम बप्पा नाडु दुर्गा परमेश्वरी पड़ा। मतलब एक मुस्लिम मर्चेंट जिन्होंने इस मंदिर को बनवाया, जिनके नाम पर इस मंदिर का नाम है, अगर उस मंदिर को लेकर ऐसी कंट्रोवर्सी होती है तो दुर्भाग्यपूर्ण है। इसके बनने की डेट के बारे में हमें जानकारी नहीं है, लेकिन आर्किटेक्चर से ऐसा लगता है कि ये 14वीं शताब्दी के आसपास का बना होगा। स्पेशलिटी ये है कि जो हिंदू डिवोटीज हैं उनके साथ साथ टेम्पल को मुस्लिम डिवोटीज भी विजिट करते हैं और गॉडेस की ब्लेसिंग लेते हैं और वो गॉडेस को उलादी पुकारते हैं। एक और स्पेशलिटी है इस मंदिर की, यहाँ पे ड्रम्स को बीट किया जाता है एक एनुअल फेस्टिवल सेलिब्रेशन के ओकेशन पे। तो आपको इस मंदिर के बारे में जानकारी मिल गई। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल मापिला रिबेलियन के बारे में है 1921 के। Basically Indian Council of Historical Research ने कुछ समय पहले 3 मेंबर की एक कमेटी का गठन किया था और 3 मेंबर्स की इस कमेटी ने यह कहा कि 1921 में जो मालाबार रेबेलियन हुआ था उसके जो लीडर थे, जिनके नाम वरियम कुन्नाथू, कुन्ह अहमद हाजी और अली मुसलियार थे, उन्हें मार्टायर्स की श्रेणी में से हटा दिया जाए, मतलब फ्रीडम फाइटर्स की लिस्ट में से उनके नामों को हटा दिया जाए। इसका एक बेसिक रीजन ये बताया जाता है कि मैपिला रिबेलियन जो था या मोपला रिबेलियन जो था वो स्टार्ट तो ब्रिटिशर्स के खिलाफ हो गया था, लेकिन कुछ समय के बाद ही वो एक कम्युनल रॉट में कन्वर्ट हो गया था जहां पर हिंदूज और मुस्लिम सामने सामने आ गए थे। And that is the reason कि इनके नामों को हटा देने की रिकमेंडेशन दी गई। यद्यपि इसका काफी ज्यादा विरोध किया गया और Indian Council of Historical Research ने अभी ऐसा करने से मना कर दिया है। मैपिला रिबेलियन, जिसे मोपला रिबेलियन या मोपला राइट्स के नाम से भी पुकारा जाता है, ये सीरीज ऑफ राइट्स थे जो नाइनटीन्थ और ट्वेंटी सेंचुरी में देखे गए, जो शुरू में ब्रिटिशर्स के खिलाफ था और बाद में हिंदू लैंड लॉर्ड्स के खिलाफ भी स्प्रेड हो गया।
इस ड्यूरेशन में कई सारे लोग मारे गए और कन्वर्जन भी देखे गए। देखिए, शुरू तो ये हुआ था खिलाफत मूवमेंट के पार्ट के तौर पे जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ था, लेकिन धीमे धीमे इसने एक कम्युनल रूप ले लिया। जो रेजिस्टेंस है वो ब्रिटिश कॉलोनियल रूल के खिलाफ शुरू हुआ और बाद में हिंदू मुस्लिम में कन्वर्ट हो गया। जब चूंकि ये खिलाफत मूवमेंट का पार्ट था तो गांधी जी के साथ साथ शौकत अली जी कालीकट विजिट भी करते हैं जब ये रेबेलियन स्टार्ट होता है, और एक मैसेज देते हैं कि किस प्रकार से इसके जरिए हमें इंपीरियलिज्म के खिलाफ लड़ाई लड़नी है। यद्यपि इसका स्वरूप बाद में बदल जाता है। खिलाफत कमेटी का गांधी जी की कॉल के बाद गठन किया जाता है, जिसे हेड करते हैं महदुम तंगल जो पोन्नानी के थे उनके द्वारा, जहां पर वो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को सपोर्ट करने का प्लेज भी करते हैं। यहां पर जो बेसिक ग्रीवांसेस थे टीनेंट्स के, वो ये थे कि उनकी टेन्योर की सिक्योरिटी होनी चाहिए, उन्हें खेतों से हटा दिया जाता है, हाई रेंट लिया जाता है, रिन्यूअल फीस ली जाती है और भी कई तरीके के टैक्सेस उनसे वसूले जाते हैं लैंडलॉर्ड्स के द्वारा, वो नहीं होने चाहिए। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने काफी एग्रेसिवली रिस्पॉन्ड किया इस पूरे रेबेलियन को लेकर। इस दौरान एक वैगन ट्रेजेडी भी देखी गई जो काफी दुर्भाग्यपूर्ण थी। कई सारे लोगों को गिरफ्तार किया गया, लगभग 100 लोगों को। ये जो, अ, मालगाड़ी होती है ना जिसमें सामान को लेकर जाया जाता है, उसके बंद कंपार्टमेंट्स होते हैं, तो उनमें लगभग 100 जो मपिला प्रिजनर्स थे उनको बंद कर दिया गया था। और जब उन्हें उस बॉक्स को खोला गया, डिब्बे को खोला गया, तो उसमें से लगभग 60 प्रिजनर्स की मौत हो चुकी थी बाय द सफोकेशन। तो इसे वैगन ट्रेजेडी के नाम से भी पुकारा जाता है। मैपिला रिबेलियन से ही कनेक्टेड ये ट्रेजेडी रही है। हमारा next article city of literature के बारे में है। कोझिकोड को अभी प्रपोज किया गया है Kerala institute of local administration के द्वारा कि उसे सिटी ऑफ लिटरेचर का दर्जा दिया जाए। यूनेस्को की मदद से वो ऐसा करने की कोशिश कर रहे हैं। बेसिकली यूनेस्को का जो सिटी ऑफ लिटरेचर प्रोग्राम है वो वाइडर क्रिएटिव सिटीज का नेटवर्क है, जिसमें सिटीज को अलग-अलग टैक्स दिए जाते हैं। 2004 में ये नेटवर्क शुरू किया गया था। इसमें देखिए जो फील्ड्स हैं उसमें craft and folk art, design, film, gastronomy, media art, music, ये सब होते हैं। तो अलग-अलग सिटी को इन कैटेगरीज में city of craft and folk art, city of design, city of film, ऐसे टैक्स दिए जाते हैं। भारत में इसके पहले कई सारी सिटीज को ऐसे टैक्स मिले हैं, जैसे कि 2021 में श्रीनगर को city of craft and folk art का टैग मिला, मुंबई को 2019 में city of film, Hyderabad city of gastronomy, Chennai creative city of music, Jaipur city of craft and folk art और Varanasi creative city of music.
आइए अब बात करते हैं कराकतम डांस के बारे में। अब केरला की एक सभा है नटुकला शेमा सभा, इन्होंने डिमांड किया है कि इस डांस को आप रिकॉग्नाइज कीजिए agriculture art form of Kerala के अंडर। अब ये एक एंशिएंट डांस है, फोक डांस, जो लोकल कम्युनिटी परफॉर्म करती है तमिलनाडु वाले एरिया में और केरला वाले एरिया में। यहाँ पर बारिश की देवी मरीमान को कहीं ना कहीं पूजा जाता है, प्रेज किया जाता है और इस डांस को परफॉर्म किया जाता है फेस्टिवल्स में, रोड शोज में, मरियामान फेस्टिवल के दौरान भी।
अब यहाँ पर कुछ इस तरह से घड़े रखे जाते हैं, एक जैसे ये घड़ा हुआ, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, छोटे-छोटे साइज के, और जो आपका डांसर है इनको अपने सर पे रखकर डांस करता है। जनरली ये मेरीमान पूजा मेदाम जो एक मंथ है आपका केरला का, इस दौरान परफॉर्म किया जाता है और ये हार्वेस्टिंग सीजन के बाद परफॉर्म किया जाता है, जो कि वहाँ कहलाया जाता है मकार्य कुथु। तो इस आर्टिकल में इतना ही, धन्यवाद।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.